आज हम कुछ class 12th art जो रखे हैं उसके लिए 2023 में जो आप लोग अपीयर हो रहे हैं उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण objective लेकर आए हैं। आज इसको आप देखती है कि कितना इसमें से सोल्व कर पाते हैं। इसको हम लोग objective इस बार क्या है कि हम लोग को डबल मिलेगा। मान लीजिए geography में हम लोग जानते हैं तीस मार्क का प्रैक्टिकल होता है और बचा कितना, सत्तर मार्क। सत्तर मार्क में इस बार पैंतीस का objective होगा और पैंतीस का सब्जेक्टिव होगा और पैंतीस में डबल ऑप्शन दिया जाएगा। इसका अर्थ मतलब सत्तर को objective रहेगा, उसमें से आपको मारना कितना है, सिर्फ पैंतीस मारना है। इसलिए आप अगर हमारे वीडियो के देख करके अगर इसको अच्छे से एक्सप्लेन करके हम बताते हैं, उसको आप क्या करते हैं, मार सकते हैं objective में। कहते हैं कि पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन भू उपयोग संवर्ग नहीं है। कारण कि भू उपयोग संवर्ग माने भूमि उपयोग में इसको हम नहीं लाते हैं। जैसे ऑप्शन दिया हुआ है पहला कि परती भूमि, ये भी क्या आता है तो भू उपयोग संवर्ग में आते हैं। आप कह रहा है इसमें हमको ध्यान दे रहा है कि नहीं पूछ रहा है तो इसमें तो आते हैं, ये तो आंसर होगा ही नहीं। अगला है ऑप्शन नंबर ख सीमांत भूमि, उसके बाद है ऑप्शन नंबर की निबल बोया क्षेत्र, ये भी आते हैं, ये भी आते हैं। अगला है कृषि योग्य व्यर्थ भूमि, ये भी आते हैं। तीनों क्या किसमें आते हैं तो भू उपयोग संवर्ग में आते हैं। कौन कौन, पहला और ग और घ, तो इसमें कौन सा नहीं आते हैं तो सीमांत भूमि नहीं आते, इसलिए आंसर इसका क्या हो जाएगा, ख आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कह रहा क्या कि पिछले 40 वर्षों में वनों का अनुपात बढ़ने का निम्नलिखित में से कौन सा कारण है। कह रहा कि 40 वर्ष में कि वन की संख्या क्यों बढ़ रहा है, इसके क्या क्या कारण है। तो ऑप्शन क है वनीकरण के विस्तृत और सक्षम प्रयास, ऑप्शन नंबर ख है सामुदायिक वन के अधीन क्षेत्र में वृद्धि, ऑप्शन नंबर ग है कि वन बढ़ोतरी हेतु निर्धारित अधिसूचित क्षेत्र में वृद्धि, और ऑप्शन नंबर घ है वन क्षेत्र प्रबंधन में लोगों की बेहतर भागीदारी। हम लोग जानते हैं कि हमारे पर्यावरण संतुलन के लिए कम से कम कितने प्रतिशत भाग पर, तो तैंतीस प्रतिशत भाग पर क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। इसलिए कहता है इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा ग, कि वन बढ़ोतरी हेतु निर्धारित अधिसूचित क्षेत्र में वृद्धि। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कह रहा कि निम्न में से कौन सा सिंचित क्षेत्र में भूमि निम्नीकरण का मुख्य प्रकार है। कहता है कि भूमि निम्नीकरण क्या आता है, भूमि के पोषक तत्व में कमी होना भूमि निम्नीकरण कहलाता है। और कह रहा कि सिंचित माने जहां पर हम अधिक सिंचाई करते हैं, माने अधिक पानी डालेंगे तो उसमें भूमि में क्या परिवर्तन होगा, तो कह रहा कि पहला है अवनली का अवर्धन होगा, ये तो होगा ही नहीं, ऑप्शन नंबर क निकल गया। देखिए दूसरा है ऑप्शन ख में वायु अपवर्धन, ऑप्शन नंबर ग है मृदा लवणता, और ऑप्शन नंबर है घ कि भूमि पर सिल्ट का जमाव। तो इसमें क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग मृदा लवणता। अगर हम पानी बार बार डालते हैं जहां पर नमी की अधिकता हो जाएगी तो वहां पर क्या होगा, भूमि लवणता की संख्या में वृद्धि होगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका ग।
अगला क्वेश्चन है कि सूक्ष्म कृषि में निम्नलिखित में से कौन सी फसल नहीं बोई जाती है? कहता सूक्ष्म कृषि, हम जानते हैं कि सूक्ष्म कृषि क्या होता है कि जहां पर 75 सेंटीमीटर से कम बारिश होता है और वहां पर जो कृषि किए जाते हैं उसी को हम क्या कहते हैं, सूक्ष्म कृषि के नाम से जानते हैं। तो कहता है सूक्ष्म कृषि में निम्नलिखित में से कौन सी फसल नहीं बोई जाएगी? तो पहला की रागी, दूसरा है ज्वार, मूंगफली और कहता है गन्ना। तो देखिए रागी, ज्वार और मूंगफली इस सब के कम पानी देंगे तो भी कृषि कर सकते हैं, लेकिन गन्ना के लिए अधिक पानी की आवश्यकता होता है, इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, घ होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से देशों में गेहूं और चावल की अधिक उत्पादकता की किस्में विकसित की गई थी? हम लोग जानते हैं कि हमारे यहाँ पर भी उस समय अनाज की बहुत समस्याएं थी, तो हमारे यहाँ पर हरित क्रांति की शुरुआत हुआ था और उसी का then है हमारे यहाँ पर आज हम लोग संपन्न हो गए अनाज की दृष्टि से। तो इसमें कहा कि कहां पर, ऑप्शन नंबर क है जापान तथा ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन नंबर ख है संयुक्त राज्य अमेरिका तथा जापान में, और ऑप्शन नंबर ग है मैक्सिको तथा फिलीपींस में, और मैक्सिको तथा सिंगापुर में। तो इसमें कौन सा होगा? तो ऑप्शन नंबर ग मैक्सिको तथा फिलीपींस में। अगला क्वेश्चन है कि झूमिंग कृषि की जाती है, झूमिंग कृषि या उसी को हम कहते हैं कर्तन दहन कृषि, या देखो इसको कहां कहां की जाती है? पहला है कि क उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर ख है पंजाब में, ऑप्शन नंबर ग है बिहार में, और ऑप्शन नंबर है घ असम में। तो ये झूमिंग कृषि कहाँ कहते थे? वन वाले क्षेत्र में। तो इसमें हम देखते हैं कि वन वाले क्षेत्र सबसे अधिक कौन सा है, तो हम देखें सेवन सिस्टर जो है वहां पर अधिक मात्रा में वन है और वहीं पर ये कृषि किए जा जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? घ असम में। और ये सब सारे मैदानी भाग में आते हैं, इसलिए ये सब आंसर नहीं होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नांकित में से कौन सा क्षेत्र धान का कटोरा कहलाता है? धान का कटोरा माने क्या? जहां पर धान अधिक मात्रा में उत्पादन किए जाते हैं। पहला ऑप्शन है कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र, ऑप्शन नंबर गंगा ख है गंगा सिंधु मैदानी क्षेत्र, और ऑप्शन ग है उत्तर पूर्वी क्षेत्र, और ऑप्शन नंबर घ है केरल तथा तमिलनाडु क्षेत्र। तो कहां पर सबसे अधिक धान की खेती की जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर क कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र में, इसीलिए इसे धान का कटोरा के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा कि भारत में सुनहरी क्रांति किससे संबंधित है? कह रहा कि सुनहरी क्रांति, ऑप्शन नंबर क है ऊन उत्पादन, ऑप्शन नंबर ख है तिलहन उत्पादन, और ऑप्शन नंबर ग है बागवानी कृषि, और ऑप्शन नंबर घ है पर्यटन विकास। तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ग बागवानी कृषि।
अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में नकदी फसल है, इसमें कहा कि नकदी फसल कौन सा है? अरे जिसको हम बेच करके अधिक पैसा अर्न कर सकते हैं उसे हम क्या कहते हैं, नकदी फसल के नाम से जानते हैं। तो इसमें कपास, कपास भी नकदी फसल है, जूट ऑप्शन नंबर ख है, जूट भी क्या है, नकदी फसल है, और ऑप्शन नंबर ग है चाय, ये भी नकदी फसल है, तीनों नकदी फसल है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, घ, इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से न्यूनतम सस्य गहनता कितनी है? कहता है सस्य गहनता जहां पर बहुत अधिक मात्रा में कृषि किए जाते हैं। कहता है ऑप्शन नंबर क है जीरो प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ख है निन्यानवे प्रतिशत, ऑप्शन नंबर ग है सौ प्रतिशत और ऑप्शन नंबर घ है तीन सौ प्रतिशत। तो क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर ग एक सौ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा भू उपयोग संवर्ग नहीं है? भू उपयोग माने जिसको हम लोग भूमि उपयोग में नहीं प्रयोग करते हैं, पहला परती भूमि, ऑप्शन नंबर क, ऑप्शन नंबर ख है निबल बोया क्षेत्र, ऑप्शन नंबर ग है सीमांत भूमि और ऑप्शन नंबर घ है कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। तो ये क भी सही है, ख भी सही है और घ भी सही है। ये तीनों जो है वे भूमि उपयोग के संवर्ग में आते हैं। कौन कौन? क, उसके बाद है ख और घ। कौन नहीं आते हैं? तो ऑप्शन नंबर ग नहीं आते, सीमांत भूमि ये भूमि उपयोग के संवर्ग नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन एक व्यापारिक फसल नहीं है? व्यापारी पूछ रहा हमको, व्यापारी माने उसी को वाणिज्य हम फसल के नाम से जानते हैं जिसको बेच करके अधिक लाभ कमा सकते हैं। इसमें क्या पूछ रहा कि नहीं है कि चाय, अभी ये पढ़े चाय क्या है, तो व्यापारिक फसल है, जूट भी व्यापारिक फसल है और कपास भी व्यापारिक फसल है। तो चाय, जूट और कपास ये क्या हो गया, व्यापारिक फसल हो गया। लेकिन गेहूं क्या है, खाद्यान्न फसल है, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा, ग। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कि कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है, कि सबसे अधिक जूट उत्पादन कहां होता है? ऑप्शन नंबर कहा कृष्णा डेल्टा, ऑप्शन नंबर ख है नर्मदा डेल्टा, ऑप्शन नंबर ग है गंगा डेल्टा और ऑप्शन नंबर घ है कावेरी डेल्टा। कारण कि जहां पर सबसे अधिक जूट उत्पादन किया जाता है तो कौन सा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग, गंगा डेल्टा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में चावल का सबसे बड़े उत्पादक राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर क है बिहार, ऑप्शन नंबर ख है ओडिशा, ऑप्शन नंबर ग है पश्चिम बंगाल और ऑप्शन नंबर घ है आंध्र प्रदेश। इसमें कौन सा राज्य है जहां पर चावल के उत्पादन सबसे अधिक किए जाते हैं? तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग पश्चिम बंगाल। लेकिन प्रति हेक्टेयर पूछे, प्रति हेक्टेयर पूछेगा तो कौन हो जाएगा? पंजाब। ध्यान रखेंगे, प्रति हेक्टेयर में पंजाब है, लेकिन राज्य पूछेगा तो कौन हो जाएगा? पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन है कि गेहूं की खेती के लिए आदर्श तापमान कितना होना चाहिए? माने गेहूं जब हम बुआई करेंगे उसके लिए आदर्श तापमान कितना है? ऑप्शन नंबर क है पांच डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ख है दस डिग्री सेल्सियस से बीस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। ऑप्शन नंबर ग है बीस डिग्री सेल्सियस से तीस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। और ऑप्शन नंबर घ है तीस डिग्री सेल्सियस से चालीस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ख, कितना? दस डिग्री सेल्सियस से लेकर बीस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए, लेकिन पकते समय इससे अधिक होना चाहिए। कितना हो जाएगा? तो इक्कीस डिग्री ताप टेम्परेचर से लेकर के कितना? सत्ताईस डिग्री सेल्सियस के बीच में होना चाहिए। क्या है? फसल पकते समय या काटते समय का। अगला क्वेश्चन है कि खरीफ फसल की कृषि ऋतु, कृषि ऋतु क्या है? कि कौन पूछ रहा है हमें खरीफ फसल, रबी फसल होता है, खरीफ फसल होता है और जायद फसल होते हैं। तो खरीफ फसल कौन सा है? कहता है उस ऋतु। ऑप्शन नंबर क है अक्टूबर से मार्च, ऑप्शन नंबर ख अप्रैल से जून, ऑप्शन नंबर ग है सितंबर से जनवरी और ऑप्शन नंबर घ है जून से सितंबर। तो इसी को हम वर्षा ऋतु के फसल के नाम से भी जानते हैं। तो वर्षा हमारे यहाँ पर सबसे अधिक किस समय में होता है? तो जून से लेकर सितंबर तक, इसीलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका? घ। अगला क्वेश्चन है कि रबी की फसल में पैदा होती है, कहता कि रबी की फसल जो किस समय में पैदा होती है, ऋतु की बात कर रहा है यहाँ पर। तो देखो हमारा कहते हैं ऑप्शन नंबर क है शीत ऋतु में, ऑप्शन नंबर ख है वर्षा ऋतु में, ऑप्शन नंबर ग है ग्रीष्म ऋतु में और ऑप्शन नंबर घ सभी ऋतुओं में। नहीं, शीत ऋतु में अभी क्या है, ठंड के समय में ये फसल लगाए थे क्योंकि अक्टूबर नवंबर में लगाए जाते हैं। तो ये कौन सा समय रहता था? शीत ऋतु का समय रहता है, कटा क्या जाता है तो मार्च अप्रैल में काट लिया जाता है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर क शीत ऋतु में। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन फसल एक पेय फसल है? पेय माने होता है पीने वाला, आदत होगा आप लोगों को, सवेर में सो के उठते हैं हमको पीने वाला कुछ चाहिए तो हम लोग क्या पीते हैं? चाय, कॉफी। इसमें देखिए ऑप्शन नंबर क है पहला गन्ना, नहीं पीते हैं। ऑप्शन नंबर ख, आदत होगा आप लोगों को सवेर में सो के उठिएगा कि जब तक चाय नहीं देते तो आज अच्छा नहीं लग रहा है। ऑप्शन नंबर ग है गेहूं और ऑप्शन नंबर घ है इसमें से कोई नहीं। तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख, चाय। ये क्या है? पेय पदार्थ है। ये चाय रहे या कॉफी रहे, कॉफी भी होता है पेय पदार्थ।
अगला है कि चॉकलेट में कौन सा पदार्थ उपयोग होता है? ठीक है, आप लोग खाते हुए चॉकलेट, उसमें कहते हैं कौन सा पदार्थ प्रयोग करते हैं? पहला ऑप्शन है कहवा, ऑप्शन नंबर ख है कोको, ऑप्शन नंबर ग है गन्ना और ऑप्शन नंबर घ है चुकंदर। तो इसमें क्या यूज़ करते हैं? कोको या कोको या कॉफ़ी, ऑप्शन नंबर ख। करा कि अगला क्वेश्चन, भारत में गेहूँ उत्पादक में अग्रणी राज्य कौन सा है? कारक गेहूँ उत्पादन में सबसे प्रथम राज्य कौन सा है? ऑप्शन नंबर क है मध्य प्रदेश, ऑप्शन नंबर ख है पंजाब, ऑप्शन नंबर ग है हरियाणा और ऑप्शन नंबर घ है उत्तर प्रदेश। तो हमसे राज्य पूछ रहा था कौन हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। लेकिन प्रति हेक्टेयर पूछेगा तो क्या हो जाएगा? पंजाब। ये प्रति हेक्टेयर में होता है पंजाब, ध्यान रखिएगा। प्रति हेक्टेयर पूछेगा कि सबसे अधिक गेहूँ का उत्पादन कहाँ होता है तो पंजाब में होते हैं, लेकिन सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होते हैं तो उत्तर प्रदेश में होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हरित क्रांति संबंधित है। हरित क्रांति की शुरुआत 1960 के दशक में हुआ था, आप लोग जानते हुए कि खाद्यान्न से संबंधित था। तो क्या क्या जगह पहला है खाद्यान्न उत्पादन से, ऑप्शन नंबर क है, ऑप्शन नंबर ख है दूध के उत्पादन से, और ऑप्शन नंबर ग है दाल के उत्पादन से, और ऑप्शन नंबर घ है इनमें से कोई नहीं। तो हरित क्रांति किससे संबंधित था? खाद्यान्न के उत्पादन से, ऑप्शन नंबर क। कब शुरुआत हुआ था? तो 1960 के दशक में। इसके जनक कौन थे? तो एम एस स्वामीनाथन थे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन पेय फसल है? फिर वही आ गया पेय फसल, हम क्या बताए थे? पीने वाला, जिसको हम लोग पीते हैं। तो ऑप्शन नंबर क है चाय, ऑप्शन नंबर ख है कॉफी, और ऑप्शन नंबर ग है क तथा ख दोनों, और ऑप्शन नंबर घ है इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा? चाय और कॉफी ये दोनों पेय फसल है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ग। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन बगानी फसल नहीं है? बगान जिसको हम लोग बगान के रूप में नहीं लगाते हैं। ऑप्शन नंबर क है रबड़, ऑप्शन नंबर ख है चाय, ऑप्शन नंबर ग है कॉफी, और ऑप्शन नंबर घ है मक्का। तो ये सब तीनों क्या है? बगानी फसल है, लेकिन मक्का क्या है? हमारा ये खाद्यान्न फसल में आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा इसका? घ। अगला क्वेश्चन है कि भारत के किन दो युग्म राज्यों में गेहूँ की प्रति हेक्टेयर उत्पादक उच्चतम है? ये यहां पर क्या पूछ रहा है, प्रति हेक्टेयर, माने एक हेक्टेयर में कहां पर सबसे अधिक मात्रा में कहते हैं गेहूं के उत्पादन सबसे अधिक होता है। तो हम देखते हैं ऑप्शन, तो पहला है उत्तर प्रदेश, बिहार न, नहीं होगा ये, क्यों नहीं होगा कि उत्तर प्रदेश सबसे अधिक उत्पादन करने वाले राज्य है लेकिन प्रति हेक्टेयर नहीं है। और ऑप्शन नंबर ख है पंजाब हरियाणा, ऑप्शन नंबर ख हो गया। ऑप्शन नंबर ग है उत्तर प्रदेश हरियाणा और ऑप्शन नंबर घ है उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश। तो क्या हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर ख, पंजाब और हरियाणा, जहां पर हमारे भारत में सबसे अधिक क्या कहते हैं, चाहे धान हो चाहे गेहूं का प्रति उत्पादन प्रति हेक्टेयर अधिक होते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ख। कहते हैं निम्नलिखित में कौन भारतीय कृषि की समस्या है? कहा कि भारतीय कृषि में क्या क्या समस्या है। पहला ऑप्शन नंबर क निम्न उत्पादकता, ऑप्शन नंबर ख है विखंडित जोत, ऑप्शन नंबर ग है नियमित मानसून, सॉरी अनियमित मानसून, और ऑप्शन नंबर घ है उपरोक्त सभी। तो क्या आ जाएगा उपरोक्त सभी। कह रहा कि, कि निम्नलिखित राज्यों में कौन कपास उत्पादक नहीं है। इसमें कह रहा कि कपास उत्पादक राज्य नहीं होगा। तो हम लोग जानते हैं काली मिट्टी का सबसे प्रमुख फसल कौन सा है, कपास। देखो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, हरियाणा, ये तीनों जो क्षेत्र है जहां पर कपास के उत्पादन होते हैं। और कहां नहीं होते हैं, छत्तीसगढ़, क्योंकि छत्तीसगढ़ में कौन सा मिट्टी मिलता है, लाल मिट्टी मिलते हैं, इसलिए इसका आंसर घ होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी खाद्य फसल है। खाद्य माने जिसको हम लोग खाने में प्रयोग करते हैं उसे हम खाद्य फसल के नाम से जानते हैं। गन्ना, कॉफी, मक्का, चुकंदर। तो देखिए इसमें हम किसको करते हैं, खाने में प्रयोग करते हैं तो मक्का, ऑप्शन नंबर ग। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी रोपण फसल नहीं है। रोपण फसल पूछ रहा है कि नहीं है, और देखिए इसमें ध्यान रखिए कि क्या रखिए, रोपण फसल नहीं है। देखिए ऑप्शन नंबर क है कॉफी, ऑप्शन नंबर ख है गेहूं, ऑप्शन नंबर ग है गन्ना और ऑप्शन नंबर घ है रबड़। कॉफी भी रोपण फसल में आते हैं, गन्ना भी रोपण फसल में आते हैं और रबड़ भी रोपण फसल में आते हैं। तो कौन सा बच गया, ऑप्शन नंबर ख, गेहूं। ये क्या है, तो रोपण फसल नहीं है, ये खाद्यान्न फसल है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन रेशेदार फसल है। रेशेदार जिसके हम लोग रस्सी से बनाते हैं, देखते हैं गांव घर में सुतरी वाला बोरा, इस सबसे किसमें आते हैं, तो रेशेदार फसल में आते हैं। पहला कह रहा है कि ऑप्शन नंबर क कॉफी, नहीं ये पेय फसल है। ऑप्शन नंबर ख चाय, ये भी पेय फसल है। ऑप्शन नंबर ग गेहूं, तो गेहूं खाद्यान्न फसल है। तो ये क्या हो गया, दोनों पेय फसल हो गया, ये क्या हो गया, खाद्यान्न फसल। ऑप्शन नंबर कौन बचा, घ। तो घ क्या है, कपास, ये क्या है, रेशेदार फसल है।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से जल किस प्रकार का संसाधन है? ऑप्शन नंबर क अजैव संसाधन है, ऑप्शन नंबर ख और नवीकरणीय संसाधन है, ऑप्शन नंबर ग जैव संसाधन है और ऑप्शन नंबर घ चक्रीय संसाधन है। तो क्या आ जाएगा इसका? ऑप्शन नंबर घ चक्रीय संसाधन है। बस आज यही हम क्लास समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।